तो अब मैं यहाँ पे जो है स्विच को ऑन कर देता हूँ और यहाँ पे आपको डीसी सप्लाई मिलेगी। तो जो ही मैंने स्विच ऑन किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं 11 पॉइंट कुछ थ्री फाइव कुछ वोल्ट्स मिल रहे हैं, ये फ्लक्चुएट कर रहा है थोड़ा सा। यहाँ पे आपको डीसी मिल रहा है, तो यहाँ पे मैंने डीसी पे भी सेट कर रखा है इसको। तो दोस्तों ये हमारा rectifier था। अब आप इस rectifier को जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको घर में कोई भी बैटरी चार्ज करनी होगी, 12 वोल्ट्स की battery. Hi everyone, so welcome back to my channel. तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर अपने सर्किट Crafters के यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम एक Half-wave rectifier बनाना सीखेंगे यहाँ पे। तो दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ, rectifier एक ऐसा सर्किट होता है जो हमारी एसी सप्लाई को कन्वर्ट करता है डीसी सप्लाई में। अगर आपने ध्यान दिया होगा, जो हमारे घर में सप्लाई आती है वो 220 वोल्ट्स एसी सप्लाई आती है, लेकिन जो हमारा घर में मोबाइल फ़ोन charger होता है वो एक डीसी सर्किट होता है, वो एक rectifier होता है जो कि हमारी 220 वोल्ट्स को कन्वर्ट करता है 5 वोल्ट्स डीसी में, और उसके बाद हम अपने मोबाइल फ़ोन को, मोबाइल फ़ोन की बैटरी को चार्ज करते हैं 5 वोल्ट डीसी से। और जो हमारे घर में बैटरीज होती है, अगर हमें उनको चार्ज करना होगा तो उनके लिए हमें जो एक rectifier लगता है जो हमारी एसी को कन्वर्ट करता है डीसी सप्लाई में। जो इसके बरक्स जो इन्वर्टर होता है, इन्वर्टर एक ऐसा सर्किट होता है जो आपकी डीसी सप्लाई को वापस से कन्वर्ट करता है एसी सप्लाई में, उसे हम इन्वर्टर कहते हैं। और rectifier ऐसा सर्किट होता है जो हमारी एसी सप्लाई को कन्वर्ट करता है डीसी सप्लाई में। तो आज की वीडियो में हम यही यहाँ पे एक Half-wave rectifier बनाना सीखेंगे, या जिसे आप एक charger भी कह सकते हैं, जिसे आप, आप अपनी बैटरी को चार्ज कर सकते हैं जो आपके घर में बैटरीज होती है। तो यहाँ पे मैंने सर्किट डायग्राम दे रखी है इसकी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर लिया हुआ है 220 वोल्ट्स बाई 12 वोल्ट्स, यानी इसका इसको हम प्राइमरी पे 220 वोल्ट्स देंगे और हमें सेकेंडरी पे जो है वो 12 वोल्ट्स एसी मिलेगी। उसके बाद हमने एक डायोड इस्तेमाल किया हुआ है D1, और उसके बाद एक रजिस्टर, लोड रजिस्टर लगाया हुआ है। यहाँ पे जो डायोड D1 है यही हमारी एसी को कन्वर्ट करेगा डीसी में। यहाँ पे हमने 220 वोल्ट बाई 12 वोल्ट्स का स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लिया हुआ है। यहाँ पे जो डायोड D1 है यही हमारी सप्लाई को कन्वर्ट करेगा एसी से डीसी में। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बता दूँ ये काम कैसे करता है। तो सबसे पहले जो आपके घर में एसी सप्लाई आती है वो साइनोसाइडल होती है, यानी उसका एक पॉजिटिव साइकिल होता है और इसका एक नेगेटिव साइकिल होता है। आपको मालूम होगा जो डायोड है, डायोड है ये फॉर, खाली फॉरवर्ड बायस में काम करता है, ये रिवर्स बायस में काम नहीं करता है। फॉरवर्ड बायस क्या होता है? डायोड का फॉरवर्ड बायस होता है जब आप इसकी पॉजिटिव टर्मिनल को सप्लाई के पॉजिटिव के साथ और नेगेटिव टर्मिनल को सप्लाई के नेगेटिव के साथ कनेक्ट करेंगे, उस टाइम ये कंडक्ट करेगा, उसे हम फॉरवर्ड बायस कहते हैं। जब जब अगर आप इसके पॉजिटिव टर्मिनल को सप्लाई के नेगेटिव के साथ और इसके नेगेटिव टर्मिनल को सप्लाई के पॉजिटिव के साथ कनेक्ट करेंगे तो तब ये कंडक्टर नहीं करता है, उसे हम रिवर्स बायस कहते हैं। यहाँ पे मैंने डायोड जो है, मेरे पास यहाँ पे एक डायोड है, तो इसको आप यहाँ पे देख रहे होगे, यहाँ पे एक इसका सिल्वर स्ट्रिप है और यहाँ पे इसकी एक ये ब्लैक साइड है। जो इसका ब्लैक साइड है इसका पॉजिटिव होता है और जो स्ट्रिप साइड है इसकी सिल्वर स्ट्रिप है इसका नेगेटिव साइड होता है। तो अगर हम इसको ऐसे लगाएंगे तो ये फॉरवर्ड बायस में हो जाएगा और अब इसको ऐसे लगाएंगे तो ये रिवर्स बायस में हो जाएगा। तो हम इसी को बनाना यहाँ पे सीखेंगे। तो जब ये पॉजिटिव साइकिल आता है तो ये इसको आउटपुट में क्या करता है, ये पॉजिटिव को जाने देता है। और जब इसका नेगेटिव साइकिल होता है, क्योंकि नेगेटिव साइकिल जब आ गया तो ये रिवर्स बायस हो गया, इसका पॉजिटिव नेगेटिव बन गया और नेगेटिव इसका पॉजिटिव बन जाता है। उस टाइम ये नेगेटिव को जो है वो पास ऑन नहीं होने देता है, उसको ख़त्म कर देता है और हमें आउटपुट पे जो पल्सेटिंग डीसी मिलती है, यानी खाली पॉजिटिव हाफ साइकिल्स मिलते हैं एसी के, जिसे हम पल्सेटिंग डीसी कहते हैं। ये एक प्योर डीसी नहीं होती है, लेकिन इसे हम पल्सेटिंग डीसी कहते हैं। अगर आप इसको प्योर बनाना होगा तो आप यहाँ पे इसको यहाँ पे एक कैपेसिटर भी लगा सकते हैं इसके पैरेलल में। फिर उसके बाद आप कैपेसिटर के पैरेलल में आप वहाँ पे आउटपुट आउटपुट ले सकते हैं जो आपको प्योर डीसी मिलेगी। जितनी ज़्यादा वैल्यू का आप कैपेसिटर लगाएंगे उतनी आपको प्योर डीसी मिलेगी। तो चलिए हम इसी सर्किट को अब ब्रेडबोर्ड पे बनाएंगे। अगर अगर आपने इसको परमानेंटली बनाना होगा तो आप पीसीबी का इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप अगर आप या आप वेरियक बोर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मुझे इसको परमानेंटली नहीं बनाना है, मुझे इसको खाली आपको दिखाना है यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ट्रांसफार्मर लूँगा। तो यहाँ पे मेरे पास ट्रांसफार्मर है, तो इसको मैं यहाँ पे जो है, और हाँ मैं एक चीज़ भूल गया, यहाँ पे मेरे पास दो डायोड्स है, एक ये छोटा डायोड है और दूसरा ये बड़ा डायोड है। ये जो बड़ा वाला डायोड है ये ज़्यादा रेटिंग का डायोड है, ज़्यादा करंट रेटिंग का डायोड है, ये और छोटा वाला डायोड जो है वो कम रेटिंग का डायोड है। अगर आपने ज़्यादा रेटिंग की सप्लाई बना बनानी होगी तो आप बड़ा वाला डायोड इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आपको छोटी रेटिंग की सप्लाई बनानी होगी तो आप छोटा डायोड इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे छोटा डायोड इस्तेमाल करूँगा क्योंकि मुझे कम रेटिंग की सप्लाई बनानी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले जो है यहाँ पे इसका सेकेंडरी जो है, ये इसके जो रेड साइड दो लाइन्स है ये इसकी प्राइमरी है, और ये जो तीन आपको यहाँ पे दिख रही है ये सेकेंडरी है। तो हम ये दो येलो दो वायर्स है, इसके बीच में हमें 12 वोल्ट्स एसी मिलेगी, तो हम इसी को ब्रेडबोर्ड पे लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ब्रेडबोर्ड ले लिया। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले ये ऊपर वाली साइड जो है इसको मैं यहाँ पे ब्रेडबोर्ड पे लगा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ऊपर वाली साइड लगा दी, अब मैं यहाँ पे नीचे वाली साइड लगा देता हूँ ब्रेडबोर्ड पे। तो यहाँ पे मैंने ऊपर भी और नीचे भी कनेक्ट कर ली। अब हमें डायोड का जो है इसको फॉरवर्ड में लगाना है। ये जो इसका ब्लैक साइड है, ये वाला साइड, ये इसका पॉजिटिव है और सिल्वर साइड इसका नेगेटिव होता है। पॉजिटिव को मैं लगा देता हूँ यहाँ पे ऊपर वाले के साथ। तो यहाँ पे मैं इसको दूसरा कनेक्शन यहाँ पे लाते हैं। तो यहाँ पे मैंने डायोड कनेक्ट कर लिया। अब हम उसके बाद एक रजिस्टर लगाएंगे आर वन। तो मैंने यहाँ पे एक रजिस्टर उठा लिया, तो इसको हम यहाँ पे लगाएंगे रजिस्टर को। रजिस्टर भी हमने लगा लिया। अब हम यहाँ पे इसको सर्किट को कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक वायर उठा लेता हूँ और हम सर्किट को कंप्लीट कर लेते। तो मैंने यहाँ पे वायर उठा ली और इसको मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ, इसी के साथ करेंगे कनेक्ट। तो यहाँ पे हमारा सर्किट जो है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। अब हम यहाँ पे यहाँ से दो वायर्स निकालेंगे, यहाँ से आउटपुट के लिए हम यहाँ से दो वायर्स निकालेंगे ऐसे, जहाँ से हम आउटपुट लेंगे। तो उसके लिए मैं ये दो वायर्स उठा लेता हूँ, यहाँ से एक आउटपुट के बाहर, ऊपर हम रेड लगाते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक वायर मैंने यहाँ से बाहर ले ली, दूसरी मैं यहाँ से बाहर ले लेता हूँ। तो हम इसको अक्रॉस हम multimeter लगा के सप्लाई को चेक करेंगे, ठीक है। तो अब हम इसको यहाँ पे जो ये लगा देते हैं इसको सप्लाई में। तो यहाँ पे मैं इसको सप्लाई में लगा देता हूँ और मैं क्या कर लेता हूँ, मैं यहाँ पे जो है इन दो को उठा लेता हूँ ताकि मैं जो है इसको multimeter के साथ लगा के आउटपुट चेक कर। तो यहाँ पे मैं इसको लगा देता हूँ, हो गई एक पॉजिटिव साइड इसका, ये इसका नेगेटिव साइड हो गया। इसको आप multimeter के साथ लगा देते हैं। तो multimeter मैंने यहाँ पे लाया, इसको 20 वोल्ट्स पे सेट कर लिया मैंने यहाँ पे। इसको हम यहाँ पे लगा देते हैं इसको, और इसके यहाँ पे लगा देते हैं दूसरी वाली, कनेक्ट कर लेते हैं यहाँ। तो मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर ली। अब मैं यहाँ पे सप्लाई को ऑन कर लेता हूँ और आपको यहाँ पे जो है dc voltage देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे मैंने कर लिया, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 3.10 dc voltage हमें आउटपुट में मिल रही है। और यहाँ पे हमारा डायोड जो है वो कम रेटिंग का था, वो जल रहा है यहाँ पे। यहाँ पे आपको थोड़ा सा अगर धुआं दिख रहा होगा तो इसमें तो हमें 2.9 वोल्ट्स कुछ आ रही है। तो यहाँ पे डायोड हमारी कम रेटिंग का था तो ये जल गया। तो इसको मैं रिमूव ही कर देता हूँ डायोड को, <coughs> इसको मैं डायोड को रिमूव ही कर देता हूँ। ये ना। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने डायोड को निकाल दिया है। अब मैंने इसको यहाँ पे कनेक्ट कर लिया डायरेक्ट। ये आपको यहाँ पे पॉजिटिव दिख रहा होगा इसका। तो फिर डायोड यहाँ पे लगाया हुआ है और यहाँ तक लाया, और यहाँ से हम हमने मैंने मीटर लगाया हुआ है यहाँ पे। ये मीटर से होकर यहाँ से जा रही है, फिर वहाँ से यहाँ से ब्लैक से होकर यहाँ पे सर्किट कंप्लीट हो रहा है। तो ये हमने डिजिटल मीटर मैंने यहाँ पे, क्योंकि मुझे यहाँ पे मीटर लगाना था ताकि मैं वोल्टेज को चेक कर सकूँ, इसलिए मैंने इसको ऐसे पैरेलल में लगा दिया वोल्टेज चेक करने के लिए। तो अब मैं यहाँ पे जो है स्विच को ऑन कर देता हूँ और यहाँ पे आपको dc supply मिलेगी। तो जो ही मैंने स्विच ऑन किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं 11 पॉइंट कुछ थ्री फाइव कुछ वोल्ट्स मिल रहे हैं। ये फ्लक्चुएट कर रहा है थोड़ा सा। यहाँ पे आपको dc मिल रहा है। तो यहाँ पे मैंने dc पे भी सेट कर रखा है इसको। तो दोस्तों ये हमारा rectifier था। अब आप इस rectifier को जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको घर में कोई भी बैटरी चार्ज करनी होगी 12 वोल्ट्स की बैटरी, तो आप उसको चार्ज कर सकते हैं। अगर आप इससे ज़्यादा वोल्टेज की बनाना चाहते हैं 24 वोल्ट्स की, तो आपको यहाँ पे जो ये ट्रांसफार्मर है, ये मेरा 12 वोल्ट टू ट्वेंटी बाई ट्वेल्व वोल्ट का ट्रांसफार्मर है। आप two twenty by twenty four volts का ट्रांसफार्मर ला सकते हैं, तो उससे आप 24 वोल्ट की सप्लाई बना सकते हैं। यूजुअली हमारे जो घर में बैटरीज होती है वो 12 वोल्ट की बैटरीज होती है, तो इसलिए हम इसी ट्रांसफार्मर को चूज़ करते हैं। और आप अगर आपको ज़्यादा ज़्यादा करंट रेटिंग का ट्रांसफार्मर बनाना होगा तो आप इससे जो है, ये मेरे पास 750 मिली एम्पेयर का ट्रांसफार्मर है, आप ज़्यादा मिली एम्पेयर का ट्रांसफार्मर ला सकते हैं और डायोड भी ज़्यादा रेटिंग का ला सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और आपको कुछ सीखने को सीखने को मिला होगा। तो दोस्तों हम अगली वीडियो में एक full wave rectifier बनाएंगे, ये तो Half-wave rectifier था। तो तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।